नमस्कार, good morning, welcome to the YouTube channel of GYAN VIHAR CLASSES। जैसा कि आप सबको पता है, आज आपकी स्पेशल क्लास है इंग्लिश की और स्पोकन इंग्लिश की और पर्सनालिटी डेवलपमेंट की भी एक पार्ट कराऊंगा मैं आपको। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। फर्स्ट क्लास के अंदर आपका जो होगा how to make your day, किस तरह से आपको अपना खुद का दिन अच्छा बनाना है। तो मैं आपको एक स्टेप्स देता हूं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगा कि एक जने के साथ क्या हुआ या आप भी हो सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, आप सुबह सुबह रेडी होके एकदम तैयार होके आप घर से निकल रहे हो। जैसे ही आप गेट के पास पहुंचे तो क्या हुआ कि बाहर से कोई कूड़ा कचरे वाला जा रहा था और उसकी क्या है, साइकिल से सारा का सारा कचरा गिर गया आपके और कुछ आपके पैर के ऊपर भी गिर गया। तो आपने क्या कर दिया, सुबह सुबह उसके ऊपर आपने कर दिया गुस्सा। जैसे ही आपने गुस्सा किया तो आपका जो दिमाग है, आपकी जो गुस्सा है जो आपका बढ़ गया। तो जैसे आपका गुस्सा बढ़ा तो जैसे ही आप थोड़ा सा आगे गए, ठीक है, तो कुछ दो औरतें बात करी थी, तो उसमें से एक जने ने कहा कि पागल है। तो आपने क्या सोचा कि इसने मेरे को पागल कैसे बोल दिया, और गुस्सा और बढ़ गया आपका। फिर आप गए, अगर आप स्कूल जा रहे हो तो स्कूल बस में प्रॉब्लम होगी, अगर आप कोई, आ, कहीं दूसरे काम से जा रहे हो या फिर कोई आप प्रोफेशनल हो तो आप अपने पूरे दिन आपका जो वो भड़ास निकालोगे उस पर और किसी ना किसी पे आप गुस्सा करते रहोगे। इसी से आपका क्या होगा, पूरा का पूरा दिन आपका खराब चला जाएगा। लेकिन अब मैं बताता हूं कि असली में क्या हुआ था। असली में ये हुआ था कि जब वो कूड़े वाला जा रहा था आपके घर के सामने से, तो आपके घर के जस्ट बाहर ही वो खड्डा था कोई बड़ा सा, तो उसमें उसका जो है टायर गिरा और कचरा सारा का सारा आपके उधर पास में गिर गया। फिर जब आप आगे से निकले तो जब वो दो औरतें बातें करी थी तो वो क्या बात करी थी कि वो जो सीरियल में जो वो था वो पागल है, लेकिन आपने सिर्फ लास्ट में क्या सुनाई दिया, पागल है, और आपने खुद सोच लिया कि आपको बोल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं था। फिर आपने क्या किया, आप अपने ऑफिस गए या आप कहीं पे भी गए तो आपने दूसरों पे भी गुस्सा किया। तो इससे क्या है कि आपका दिन तो खराब हुआ ही, दूसरों लोगों का भी दिन खराब हो गया। तो मेरे ओपिनियन में आपके, आप अपना दिन खुद बदल सकते हो, और अगर आप शांत रहते उस टाइम तो ना तो उस कूड़े वाले का दिन खराब होता, ना आप किसी के बारे में गलत सोचते और आपका दिन भी एकदम अच्छा चला जाता। तो आपको ही कंट्रोल में रखना पड़ता है, किसी दूसरे का हक नहीं है अपने दिन पे, सिर्फ अपना ही हक है अपने दिन पे। तो change your day with yourself. तो इंपॉर्टेंट क्या है, आप अपना दिन खुद बनाते हो, किसी दूसरे का हक नहीं है इस पे। अब हम कंट्रोल कैसे करेंगे हमारे एंगर पे?
तो देखिए, अगर आपको गुस्सा आए तो 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, फिर वापस से स्टार्ट करिए। ऐसा कुछ मत करिएगा, इससे गुस्सा शांत नहीं होता और बढ़ जाएगा। तो ये पुराने तरीके थे। अगर आपको गुस्सा आ रहा है तो आप क्या करिए, आप बिल्कुल मौन हो जाएं उस समय, बिल्कुल शट योर माउथ। मतलब कि अगर आपको गुस्सा आ रहा है, आपको लग रहा है कि गुस्सा आने वाला है, तो आप एकदम चुप हो जाए, बहुत ही पेशेंस रखें। उससे क्या होगा, उसके एक तो फ़ायदे बताता हूँ। पेशेंस अगर आप रखोगे तो आपका दिन भी अच्छा जाएगा, आपसे कोई नाराज़ भी नहीं होगा। लेकिन अगर आपने अपना पेशेंस आपा खोया तो आपका दिन तो खराब जाएगा ही, पिछले बाकी सबका भी दिन खराब कर दोगे आप। तो गुस्से से, गुस्से में आपकी कुछ ऐसी बातें निकल जाती है जो कि अगले को हर्ट कर देती है। तो गुस्सा जो है दुश्मन है, ठीक है, प्यार का भी और जो भी आप समझो सबका गुस्से का दुश-, गुस्सा दुश्मनी है। तो हमेशा अपन को क्या रहना है, हमेशा हमको हैप्पी मूड में रहना है। परिस्थितियां खराब हो जाती है, सबके साथ होती है, ठीक है, मेरे साथ भी होती है, कोरोना में तो सबकी ही प्रॉब्लम हो रही है। लेकिन अगर आप देखिए, इस दुनिया में सबके खाने के लिए भगवान ने व्यवस्था करी है, कोई भी भूखा नहीं सोता है, तो आपको कोई तरह की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, चाहे वो किसी भी तरह से हो, फाइनेंशियली हो, मेंटली हो, फिजिकली हो, किसी भी तरह से हो, आपको बस क्या रहना है, हंसते हुए रहना है। और हंसते हुए रहोगे तो बाकी सब लोग अच्छे से रहेंगे। लेकिन अगर आप अपनी कमियां दूसरों को बताओगे, अगर आप लोगों को बोलोगे कि मैं परेशान हूँ, क्या हूँ, मैं परेशान हूँ, तो अगले जो लोग हैं वो भी क्या करेंगे, आपसे दूरियां बनाने लग जाएंगे। लेकिन अगर आप खुश रहोगे तो हमेशा आप दूसरे भी लोग आपके साथ खुश रहेंगे। ऐसा कहते हैं कि नेगेटिव लोगों के साथ रहोगे तो नेगेटिव हो जाओगे, लेकिन अगर पॉजिटिव लोगों के साथ रहोगे तो आपके सामने पूरा एटमॉस्फेयर पॉजिटिव हो जाएगा। और आपके लिए भी मैं आपको सलाह देना चाहता हूं कि जो भी आपके नेगेटिव लोग हैं तो एक तो उनके साथ मत रहो, अगर आपको साथ रहना ही है तो उनको मोटिवेट करो, और मोटिवेट करके उनको क्या करो, और ज़्यादा अपन को खुश रखो उनको, ठीक है। तो ये था आज का पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का पार्ट। लेकिन ये रियली मैं बता रहा हूं मैं आपको कि आपका जो दिन है आप खुद बना सकते हो, किसी दूसरे का हक नहीं है आपके दिन पे। चलिए अब प्रोनाउंसिएशन ऑफ वर्ड्स करते हैं। तो प्रोनाउंसिएशन ऑफ वर्ड्स के अंदर इन तीनों को कुछ एक जैसा ही बुलाया जाता है। सबसे पहला होता है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना। जैसे मेरे को कोई एग्रीमेंट मिला है तो मैंने उस एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लिया, यानी कि स्वीकार कर लिया। सेकंड है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है कि अलावा। दोनों का प्रोनाउंसिएशन कुछ कुछ सेम ही है, लेकिन इसको होता, इसको बोलते हैं के अलावा। For example, except his father everyone was present in the party, मतलब उसके फादर के अलावा बाकी सब पार्टी में थे। फिर आता है एक्सपेक्ट करना, मतलब क्या करना, उम्मीद करना। उम्मीद करने का मतलब क्या होता है कि अगर अपने पेरेंट्स और अपने फैमिली वाले किसी से उम्मीद करते हैं, एक्सपेक्ट करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल कोई आईआईटी में गया है तो आईआईटी वालों से क्या करते हैं, हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो अपनी सही राह पे चले और खुद अपनी मंजिल बनाए। ठीक है, तो ये आज का फर्स्ट था एक्सेप्ट, एक्सेप्ट और एक्सपेक्ट। चलिए सेकंड है आज का word T H E, the, दी, जो भी अपन बुलाते हैं। तो देखिए जब भी, जैसे मैंने लिखा द सन, मैंने लिखा द मून और मैंने लिखा दी अर्थ। वापस एक बार सुने, इसको तो मैंने कहा है द सन, दूसरे को मैंने कहा है द मून, लेकिन तीसरे को मैंने कहा दी अर्थ। तो जब भी कॉन्सोनेंट से पहले द लगे तो उसको हम द ही बुलाएंगे, तो इसको हम क्या बुला रहे हैं, द। लेकिन जब हम वॉवल के साथ में टी एच ई लगाएं तो हम उसको क्या बुलाते हैं, दी। तो जैसे एलिफेंट के साथ हम क्या बुलाएंगे, दी एलिफेंट बुलाएंगे, ना कि द एलिफेंट। ठीक है, अगर मेरे को बोलना है डैश ओल्ड मैन, तो यहां पे हम क्या बोलेंगे, दी ओल्ड मैन, ना कि द ओल्ड मैन। तो ये था द का यूज। फिर थर्ड क्वेश्चन, ये सब आपको पता है, ये बादाम है, तो इसको बहुत सारे लोग क्या बुलाते हैं, बादाम तो बुलाते ही हैं, इसको और सारे क्या लोग बुलाते हैं, आलमंड्स बुलाते हैं। अब ये आलमंड्स होता नहीं है, इसको क्या बुलाते हैं, आमंड्स। एल यहाँ पे साइलेंट रहता है। देखिए स्पेलिंग तो आलमंड्स होती है, लेकिन इसका जो सही प्रोनाउंसिएशन है, उच्चारण, वो क्या होता है, आमंड्स। तो आप भी ये जान लीजिएगा। I take a bunch of almonds every day in the morning, मतलब मैं सुबह जो है एक मुट्ठी थोड़ा सा, मतलब पाँच या छह ब-, लेके आमंड्स रोज खाता हूँ। फोर्थ, बहुत ही इंपॉर्टेंट, एक है आपका करियर, एक है ये कैरियर। करियर का मतलब क्या होता है, जैसे आप किसी चीज में जा रहे हैं तो आपका आगे कैसा करियर है, और एक होता है कैरियर। कैरियर देखिए साइकिल के पीछे भी एक लगा हुआ होता है, उसको भी क्या कहते हैं, कैरियर कहा जाता है। तो स्पेलिंग के अंदर आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। तो ये था आपका फोर्थ वर्ड। फिफ्थ वर्ड, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज़ बताना चाह रहा हूं मैं आपको। जब भी किसी वर्ड के अंदर एम बी लिखा हुआ हो तो यहाँ पे हमको बी क्या रखना है, साइलेंट, मतलब आपको इसमें बोलना नहीं है। कैसे करना है देखिए, चुप रहना है, बी। तो प्लम्बर का प्लम्बर नहीं बुलाते, क्या बुलाते हैं? प्लम्बर। बी यहाँ पे क्या रहेगा? साइलेंट। थोड़ा अटपटा लगता है लेकिन इंग्लिश के हिसाब से तो यही सही है। अब प्लम्बर को हिंदी में बता दो आप, अगर आपको पता हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं? प्लम्बर कहते हैं। जैसे आप ये देख लीजिए, ठीक है। सैनिटरी वर्क्स के अंदर हमको किसकी नीड होती है? प्लम्बर की नीड। फिर सिक्स्थ वर्ड, इसके भी लास्ट में क्या है? एम बी है। When I went to Mount Everest, I did climbing, ना कि क्लाइंबिंग, क्लाइंबिंग, ठीक है। तो यहाँ पे इसको भी क्या बुलाएंगे? क्लाइंब बुलाएंगे। बी यहाँ पे क्या होगा? साइलेंट। देखिए जैसे ये लड़की क्लाइंब कर रही है तो क्लाइंब नहीं कर रही है, क्या कर रही है? क्लाइंब। इसी तरह से सेवेंथ वर्ड अंगूठा। अंगूठे को इंग्लिश में थंब कहते हैं लोग, लेकिन इसको थंब नहीं कहना है, इसको सिर्फ क्या कहेंगे अपन? Thumb. Hrithik Roshan has two thumbs, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। दो अंगूठे हैं और दो अंगूठे वाले क्या होते हैं? किस्मत वाले लोगों के ही होते हैं। और आपको पता ही है Hrithik Roshan one of the most handsome, uh, man of the world. Eighth, कंघी जिसको कहा जाता है, अलग-अलग प्रकार के हैं, ठीक है। अब कोम्ब नहीं होता है, ये क्या होता है? सिर्फ कोम कहते हैं। कोम भ, भ नहीं बोलना है इसमें, सिर्फ क्या बोलेंगे? Comb. I always comb my hair and go from home. इसी तरह से नाइन्थ को, अब इसमें देखो, इसमें एम भी है लेकिन इसको टॉम नहीं बुलाना है, टॉम नहीं बुलाते इसको, मतलब कहते हैं मकबरा। जैसे ये आप देख सकते हैं तो ये हुमायूं का मकबरा है जो कि दिल्ली के अंदर है। तो इसको हमेशा हम क्या बुलाएंगे? Tomb. Humayun's tomb is in Delhi, तो यहां पे क्या बुलाएंगे? टूम। अच्छा, दिल्ली तो बोलते हैं हिंदी में, लेकिन इंग्लिश में बोला जाता है दिल्ली, तो इसको दिल्ली नहीं बोलना इंग्लिश के अंदर, तो इसको क्या कहते हैं? टूम कहा जाता है। फिर दसवां क्वेश्चन है रीड। रीड का मतलब होता है पढ़ना, बिल्कुल सही बात है। तो रीड के कुछ फॉर्म्स होते हैं, तो ये होता है रीड। सेकंड फॉर्म को हम पढ़ते हैं रेड। स्पेलिंग तो क्या होती है? रीड, लेकिन पढ़ते क्या है? रेड। थर्ड फॉर्म को भी हम क्या पढ़ते हैं? रेड। फोर्थ फॉर्म को हम पढ़ते हैं रीड्स, और फिफ्थ फॉर्म को हम पढ़ते हैं रीडिंग। लेकिन मैं सिर्फ आपको प्रोनाउंसिएशन की बात कर रहा हूं, स्पेलिंग दोनों की सेम है, लेकिन इसको रीड पढ़ेंगे, इसको रेड पढ़ेंगे। फिर बहुत ही ज़्यादा स्टूडेंट्स को तकलीफ आती है कि हम रीड कब बोले और स्टडी कब बोले। मोस्टली जितने भी स्टूडेंट्स मेरे पास आए हैं जोधपुर के और जोधपुर के आसपास के गांव से, तो वो हमेशा ये बोलते हैं कि I read in class tenth या इलेवेंथ या फिर ट्वेल्थ। तो क्या बोलते हैं वो? I read in class twelve बोलेंगे, लेकिन ये एकदम गलत है। हमेशा रीड तो किसी किताब को पढ़ने के लिए कहते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज मैं आपको बता रहा हूं, जब भी आप क्लास की बात करें तो क्या बोलेंगे? I study in class twelve. तो जब भी आप किसी किताब को पढ़ेंगे या फिर किसी न्यूज़पेपर को पढ़ेंगे या बोर्ड पे ये लिखा हुआ पढ़ रहे हैं या फिर कोई मोबाइल का मैसेज पढ़ेंगे, तब तो आप क्या लगाएंगे? रीड। लेकिन आप किसी चीज का अध्ययन कर रहे हैं तो आप क्या लगाएंगे? स्टडी। एग्जाम्पल ये मैंने लिखा I study in class twelve और I am reading a book. अब अगर मैं बोलूं I am reading a book of English, लेकिन अगर मैं बोलूं I am studying English, तो ये दोनों सही है। I am reading English नहीं बोलेंगे, I am reading a book of English बोलेंगे। चलिए, ये था आपका टेंथ वर्ड। इलेवेंथ वर्ड है आपका क्लोथ्स। अब इसको क्लोथ्स नहीं बोलते, इसको क्या बोलते हैं? क्लोज। क्लोथ्स थोड़ा सा अटपटा लगेगा आपको, लेकिन यहाँ पे सही प्रोनाउंसिएशन इसका क्या होता है? क्लोज। क्लोज आपके ये सारे के सारे होते हैं। तो when I went to Tripolia market I bought clothes from there. तो यहाँ पे क्लोथ्स नहीं होगा, क्लोज होगा। ट्वेल्थ, अब यहाँ पे सब आर्टिक आर्टिक करते हैं, लेकिन ये आर्टिक नहीं बोलते इसको, पहले आपको बोलना है आर्क, क बोलना पड़ेगा, आर्कटिक। तो जैसे कि आपको पता है ये आर्कटिक रीजन है जहां पे पूरा बर्फ ही बर्फ होता है। एक होता है आर्कटिक रीजन, एक होता है अंटार्कटिक रीजन, ठीक है, इसको आर्टिक नहीं पढ़ते। फिर थर्टींथ वर्ड, बहुत सारे लोगों को ये चीज पता है, इसको लोग ट्यूशन ट्यूशन कुछ करते हैं, लेकिन इसका सही प्रोनाउंसिएशन क्या है? ट्यूशन। ये ट्यू है, टी यू आई, ठीक है। अब यहाँ पे स्पेलिंग भी बहुत सारे लोग क्या लिखते हैं, यहाँ तक कि जो ट्यूशन सेंटर्स भी खोले हुए हैं तो वो भी यहाँ पे T U T I O N ही लिखते हैं, लेकिन इसकी सही स्पेलिंग भी क्या है? T U I T I O N. और ट्यूशन मतलब क्या होता है? इस तरह से पढ़ाते हैं, और जो बड़ा होता है वो होता है कोचिंग सेंटर, और उसके साथ ही इंस्टीट्यूट भी वही होता है। अब इसको हम पढ़ते हैं डेवलप, ठीक है, डेवलप पढ़ते हैं, और इसको पढ़ते हैं हम डेवलपमेंट। तो डेवलप का मतलब होता है कि किसी पर्सन को डेवलप करना या किसी चीज को, किसी गार्डन को डेवलप करना, लेकिन इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो क्या होता है? डेवलप। क्या करते हैं हम? डेवलप करते हैं, ना कि डेवलप करते हैं। तो ये क्या होगा? डेवलपमेंट, जैसे पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, ना कि डेवलपमेंट, ठीक है। तो ये थे फोर्टीन्थ वाला। फिफ्टींथ, जो कि आप देख सकते हैं ये कितनी शानदार फोटो है, ये अमेजिंग अमेजिंग फोटो है और ऑसम फोटो है। लेकिन ये क्या है? फोटोग्राफर नहीं, इसको तो हम फोटो बोलते हैं, बिल्कुल सही है, लेकिन इसको फोटोग्राफर नहीं बोलते, इसको क्या बोलते हैं? फोटोग्राफर। क्या बोलते हैं?
फटने वाला फटो, फोटोग्राफर, ठीक है। इसको बोलते हैं फोटो, इसको बोलते हैं फोटोग्राफर, ठीक है। फिर मेन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, शादियों में जो सबसे ज़्यादा खर्चा जो किस पे करते हैं लोग, इस पे, और जो लेडीज़ हैं जो इनको हमेशा चाहिए होता है वो क्या होती है? आभूषण। और आभूषण को हम सब क्या बोलते हैं? ज्वेलरी। लेकिन इसको ज्वेलरी नहीं बोलते हैं, इसको हम क्या बोलेंगे? ज्वेलरी। क्या बोलेंगे? ज्वेलरी। और अगर आप जोधपुर में भी अगर कल्याण ज्वेलर्स पे जाओ तो हमेशा आपको वो ज्वेलरी नहीं दिखाएंगे, वो आपको क्या दिखाएंगे? ज्वेलरी दिखाएंगे। और ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो इसको ज्वेलरी नहीं बोलते हैं, इसको सही प्रोनाउंसिएशन क्या है? ज्वेलरी। सेवनटीन्थ क्वेश्चन, इसको बहुत सारे लोग कोट, अब बहुत सारे लोगों को तो कंफ्यूजन होता है कि इसको बुलाना क्या है, तो इसको कोट नहीं बोलते, इसको बुलाते हैं क्वोट। क्या बुलाते हैं? क्वोट, क्वोट, ठीक है। अब जैसे महात्मा गांधी जी ने कहा है the future depends on what you do today, मतलब जो आप करोगे अभी उस पे आपका फ्यूचर डिपेंड करता है। तो अगर आप इंग्लिश पढ़ोगे, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए चीज़ें पढ़ोगे, अगर आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो रही है तो आप आगे जाके सक्सेसफुल बन सकते हो। तो मेरा भी एक छोटा सा कोट है, मैं आपको बताना चाहता हूँ, तो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा कि मेरा है गो विद द फ्लो, और ये मैंने खुद ने ही बनाया है। गो विद द फ्लो का मतलब क्या होता है कि जैसे आपका चल रहा है वैसे चलते रहो। मतलब फ्लो का मतलब क्या होता है, जैसे कोई नदी है, नदी के साथ साथ चलते रहो, मतलब अपनी लाइफ चल रही है, लाइफ के साथ साथ अपन चलते रहो, छो गलतियां हो, प्रॉब्लम हो, कोई बात नहीं, चलते रहो, ठीक है। तो ये मेरा कोट है। फिर एटीन्थ वर्ड है, बहुत सारे लोग इसको शेड्यूल बुलाते, लेकिन शेड्यूल एक्सेप्ट है, बना सकते हैं अपन शेड्यूल भी, लेकिन इसको जो सही प्रोनाउंसिएशन है वो क्या है, स्केड्यूल। क्या बुलाते हैं? स्केड्यूल। लेकिन शेड्यूल भी बिल्कुल सही है, कोई तरह की प्रॉब्लम नहीं है। इसी तरह से ये वर्ड, इसको सब जने कहते हैं एजुकेशन, लेकिन ये एजुकेशन नहीं है, ये बिल्कुल कतई ये गलत है, बिल्कुल सारा का सारा। इसको क्या कहते हैं हम? एडु, एडुकेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? एडुकेशन। तो इसका सही एग्जाम्पल क्या है? Education system of India is very good, ठीक है। अब जो भी है लाइन है, बस आप लाइन समझिए, ये भावनाओं पे मत जाइए। ट्वेंटियथ क्वेश्चन, तो इसको, इसको सब लोग क्या पढ़ते हैं? इलाइट, इलाइट पढ़ते हैं। तो इसको क्या पढ़ते हैं?
एलीट। एलीट का मतलब क्या होता है? विशिष्ट वर्ग, मतलब कि जो टॉप के जो लोग होते हैं उनको क्या कहा जाता है? एलीट्स। फॉर एग्जाम्पल, अगर ये एक स्कूल है सेंट पॉल्स, तो सेंट पॉल्स के अंदर जो स्टूडेंट्स है, जो कुछ खास स्टूडेंट्स है, तो उनको क्या बोलेंगे? एलीट बोलेंगे। They are the elites of Saint Paul school. For example, he is the, he is the leader, मतलब सही मायने में लीडर है मिस्टर नरेंद्र मोदी, तो ये क्या एक एलीट है इंडिया के। और यहाँ पे कौन है? बराक ओबामा, जो कि वर्ल्ड पावर के सबसे बड़े लीडर जो मेरे नज़र में माने जाते हैं, वो क्या है? एलीट। तो आज के लिए इतना ही। ये था आपका स्पोकन इंग्लिश का छोटा सा पार्ट। तो इसको अगर इस वीडियो को आप।